तो दोस्तों वैगनार के स्रीज गाड़ी है आज इसकी करनी है मेजर सर्विस वो टेस्ट कर रहा हूँ विकप में कोई दिक्कत नहीं है पढ़िया चल रही है एकदम एक्सलेटर पैडल दबाते ही अच्छे चो उठ रही है दिख रहे हो बस थोड़ा सा क्लच इसका हाड है अवाज सुनो तो करेंगे इसको और आज मेजर सर्विस करते हैं कस्टमर कहा यह कहना है कि जब से गाड़ी ली है एक आद बार इंजन विल चेंज हुआ है 2017-18 मोडल काड़ी है तो आज इसकी सर्विस करेंगे स्टैप बाइ स्टैप क्या-क्या चेंज करना है एवरेज के लिए थ्रोटल बगेरा सारी चीजी चैक करेंगे देखेंगे तो ब्रेक पैड की कंडिशन सही है भाई गाड़ी मेने लगा लिए जैक पे इनको साफ करके हम लगाएंगे डिस्क भी बिलकु लोक के है और ये गाड़ी लगा लिए लिफ्ट पे आज पूरा मेजर सर्विस जैक पे लगा लिए मेजर सर्विस करेंगे प्रॉपर एक दम इसकी गाड़ी चोदे पंद्रह जार किलो मेटर चल चुकी है तो उसी हिसाब से इसका बढ़िया से देखेंगे वील बेरिंग हमने चैक कर लिए है वील बेरिंग जो है वो प्रॉपर है कोई दिक्कत नहीं है किसी लाइनिंग डिस्क पर आई है यह चलेगा ठीक है सुस्पेंस नारम वगरा यह भी बिल्कुल ठीक है भी ज्यादा निकटी चल जाएंगे जो जरूरी है वो करेंगे शोकर इसके वीक हो गए यह बिग रहे हो सोकर का प्रूवल लेंगे अगर बताते हैं तो चेंज करे करेंगे कस्टमर के इंजन ओईल की यह कंडिशन है भाई इंजन ओईल तो पूरा है पर चलेगा नहीं खराब हो गया है सर्विस हो रही है तो बदलेंगे भाई इसको ठीक है ब्रेक फ्लूड़ है इसके अंदर डोट कौन सा डलता है डोट को ठीक है डोट 3 डालेंगे इसमें हलका सा कम है इसको भी पूरा करेंगे वाईपर ब्लेड यह हलका सा एक काम कर रहा है इसको चेंज करेंगे हलका सा कर रहा है काम इसको करेंगे रिप्लेस छोड़ दे रहा ह वाला शाइक काम कर लुछ, कोलेंट लेवल, भी चेक करेंके, हुलकर कोаз время बोटल से कुलेंट आ रहा है तो इसका थरम स्टेड वाल जो है, वो मुझे लग रहा है काम नहीं कर रहा है। उसको भी चेक करेंगे, ठीक है, वैसे कुछ मेजर इसमें दिखा नहीं है, ये बोतल का कैप मिसिंग है, इसको देख लेंगे, लगा देंगे, मिल जाता है, तो नोर्मल इंजन ओल ओल फिल्टर, एयर फिल्टर, एसी फिल्टर, ये सारी चीजे डालेंगे, दो कमिया और मिली है, इसके अंदर, वाइपर ब्लेड हो गया, बात करेंगे, तो लाइट है, इदर की बिल्कुल प्रॉपर है, ठीक है, और यहां से बस फिरफ एकी डबल प्वेंट का ब्रीक का बल्ट है, ये मिशी है, इसको डालेंगे, बोक्के करेंगे, गाड़ी चल चुकी है, चालीस ह है, गेर भी आवाज नॉर्मल है, अभी जो आवाज थी, वो मैं सुनाता हूँ आपको, ये यहां पर सुनना, कट-कट की अवाज आती है, और क्लच भी थोड़ा सा हाड है, इसको करेंगे, ठीक है, इसका ये निकला पड़ा है, इसका कवर ही इसको भी फिक्स करेंगे, वहाँ पर जाके ये प्रोपर सैट हो जाता है, ठीक है, तो चलो यही है इसमें, मेजर ऐसा कुछ सर्विस नहीं नॉर्मल सर्विस आएगी, वो करते हैं, भाई, लेप्ट एंड साइड का तो बिल्कुल ओक्के निकला था, इस तरफ कदे को बिल्कुल पैड खतम निकला है, तो भाई, ब्रेक पैड कंप्लिंट उसे साइड से भी खोल के रिप्लेस करना पड़ेगा, ठीक है, ब्रेक पै अब भी खोल के देखेंगे, थ्रोटल भी क्लीन करेंगे, तो भी भाई, ये इनिशियन कोईल है, इसका एर फिल्टर निकां लिया है, भोती जंदी हालत थी, और थ्रोटल देख लेएगे, वोसा लंगर से भोत गंदा मिला है, ये देख रहे हो, आज तक ताम ही मतंद लग क्लीन करेंगे, प्लगों की क्या कंडिशन है, प्लग देखेंगे, ये एर फिल्टर है, देख रहे हो कितनी मिट्टी, इसको रिप्लेस होना चाहिए, एवरेज इसी वज़े से इनिया आता गाड़ी में, अभी इसको सब को करेंगे, अच्छे से बढ़िया हो जाएगा, ओ कितनी गंदी हालत है, बिल्कुल गिरीज जैसा हो गया है, बहुत बुरा मनलग कंडिशन था, ऐसे इनिया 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 डालेंगे, तब देखेंगे, तो दोस्तों ये वो अवाज है, ठीक है, इस अवाज को बंद करना हमें, चलो, प्लगों की कंडिशन तो बिल् का सा गैप बड़ा है, ये गैप हम ओके कर देंगे, लगा देंगे वापस, बड़ी आए एक दम, कोई दिक्कत नहीं है, लगों को साफ करके लगाएंगे, तो इसके अंदर जो है, ये वाला जो बल्ब है, डबल पोइंट का, ये वाला मिसी में, इस बल्ब को डालेंगे, ठीक है, और इंजन ओल डाल रहा हूं ये वाला, 10W40, ठीक है, सिंथेटिक इंजन ओल, ये सारी चीजें, जैन वन ओल हम इसमें डाल रहे हैं, चलो फिर, तो भाई, इंजन ओल डल रहा है, कैस्ट्रोल का, ये देख लो, नया इंजन ओल, ये होता है, ये है, कंचा सा ओल है, जैनुवन सारा समान डालेंगे, अपने गुबान को, भाई, और सिटी, गाज़बाद में, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जायाएगा, मतलब बैड्रस बगेरा सब, कैसे है, क्या है, जैनुवन सारा काम होता है, ठीक है, इंजन विल तो गया, डन, ठीक है, आभी प्लग प्लग जो है, यह, बढ़िया से इसको लगाएंगे, क्योंकि यह प्लग जो है, अमारी गाड़ी के, बिल्कुल सही निकले है, इनको लगा देंगे, साफ करके, गैप मिलाया है, क्योंकि CNG गाड़ी है, 0.08 mm गैप होता है, ठीक है, ना, हमार देखो ही निभागो, बढ़ि से, ठीक है, तो इंग्यन ओल दल गया है, ओल फिल्टर भी डल चुका है, नया, वो दिखाता हूँ मैं आपको, यह ओल फिल्टर लगा हुआ है, ठीक है, इंग्यन ओल दल गया है, अब एर फिल्टर और, एसी फिल्टर भी चैक करेंगे, एक बेर, एसी फिल्टर कस्टमर ब तो भई, बहुत ज्यादा हिसाब किताब बना हुआ है, देखू, क्या हालत है भई, ऐसी फिल्टर की, चुहोंने, हालत खराब कर रखी है भई, इसकी तो, भई, इसको भी, साफ करेंगे, तो ये ऐसी फिल्टर भी, चैंज करेंगे भई, ये भी वेकार निकला है पुरा, तो अब ठीक है, वो ब्लोर मोटर है अंदर, वो चैक कर लिया, अच्छे से वहाँ पे, सब सही है, एसी फिल्टर भी बदलेंगे भाई इसका, ठीक है, तो भाई, ब्रेक पैड हम डाल रहे हैं, यह जो मारका होता है न, यह वाला, पीछ वाला, इसको मैश करना होता है, ठीक ह मारूती के ही हम ब्रेक पैड डाल रहे है, फोटल भी क्लीम कर दिया है भाई, ठीक है न, तो देखो, अच्छे से क्लीम कर दिया है, मतलब अंदर से खोला नहीं है, इसको, यह पी स्टार्ट करके न, हम मेरा स्टोप मारा है, हार पेम भी देखे, वीडियो बहुत सारी हो, अभी लगाएंगे एर फिल्टर, इसमें लगा हुआ है, लगा देखे, एसी फिल्टर लगा दिया है, दूसरा, नया चेंज कर दिया है, करते हैं पैक, पीछे के ब्रेक्स इसके गाड़ी के, यह हालत है, आज तक मुझे लग रहा साफी में हुए है, यह देख रहे हो, यह बाल लिखला है, और इनको चला के चेक करेंगे, एक बार अच्छे से पेच कस लेए अबावो पहले को, यह वरकिंग में है, कि यह है, वील सिलेंडर वरकिंग में है, ठीक है, बस इसको साफ करके लगाएंगे, पहली बार ही कुला है, दोना तरब के ऐसे कोल के साफ कर है, ना एसे रमपाइस में इसकी ब्रिख साफ हो रहे हैं घाड़ी के बड़िया, चला करने देगा की अइसे उस तरफ क में आका करेंगे, बड़िया से, बड़िया, कर दो टाइट, देख रहे हैंगे, नट बिल्लकुल नएओ आप में घखलाएंगे, आनक साफ हूसर घश तो यह पहली बार ही खुला है आज तक खुलानी है चा भी लगे लिए इस तरफ को हो गया आप दूसरी साइड करेंगे क्लिए तो भाईयों कम्प्लीट ब्रेक ब्रेक पीछे के सब क्लीन हो गए है सर्विस इसकी प्रॉपर हो गई है इंजन ओयल फिल्टर एयर फिल्टर एस इंजन ओयल पूरा है ठीक है लगावए ओयल फिल्टर चेंज हो गया ब्रेक फ्लूड भी कम्प्लीट है इरा ठीक है बैटरी के हमने टेस्टिंग कर लिए थ्रोटल क्लीन हो गया ब्रेक पैड इसके चेंज हो गई है अब इसकी लाइटे वगए है पीछे की भी वो रागे वो चेक कर लेते हैं, इंडिगेटर जल गये, बंद कर दो इंडिगेटर, पारकिंग, ब्रेक भारो, ब्रेक लगाओ, ठीक है, रिवर्स गेर, ठीक है, ब्रेक भ्रेक लगाओ, ऐसी इदर हो रहा है, सब बिलकुल ओख्ये हो गया, आगे हेड लाइट बगयरा चेक कर लेते हैं चलो जरा छोड़ दो ब्रेक ठीक है ब्रेक पैडल दबाओ ठीक है ठीक है हेड लाइट ओन करो ठीक है ठीक है सब कुछ ओक्षे है अब इसका करेंगे फाइनल रोड टेस्ट वो जो अवाज आ रही थी clutch pedal लबाने पर वो भी चेक करते है complete काम हो गया है road test अब करेंगे गाड़ी का वो अभी pedal से जो noise आ रहे थी वो मैं आपको दिखाता हूँ वो normal हो गई है पहले जो आवाज थी वो कुछ और थी अब तो है ही नहीं यार ये रहागा इसका cover इसको भी fix करेंगे तो अभी चलते है road test पे total clean किया है पुरा normal service किये देखते है कोई improvement आया कि नहीं है improvement तो आयेगा भाईश चलते है चलो गाड़ी हो गई है बढ़िया एकदम कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी सीधी भी चल रही है improvement की भी जरूरत नहीं है तो दोस्तों यही था इस वीडियो में clutch थोड़ा सा इसका hard है हमने customer से बात की तो उन्होंने बोला कि नहीं यह भी चलेगा पर नहीं तो मज़ा आ जाता और भी भाई चलो फिर thank you so much मिलते हैं किसी और यह बारत